अथ श्रीदुर्गासप्तशती तृतीयोऽध्यायः। सेनापतियों सहित महिषासुर का वध। ध्यानम। ओम उद्यद्भानुसहस्रकान्तिमृङ्क्षौमा शिरोमेलिका रक्तालिप्तप्योधरा जपवटी विद्यां भीति वरम हस्ताब्जर्धती त्रिनेत्रविलसद्वत्रार्विदश्रियं देवी बद्धहिमांशुरत्नमुकुटा वंदेर्विदस्थितां जगदम्बा के श्रीअंगों की कांति उदयकाल के सहस्त्रों सूर्यों के समान है। वे लाल रंग की रेशमी साड़ी पहने हुए हैं। उनके गले में मुंडमाला शोभा पा रही है। दोनों स्तनों पर रक्त चंदन का लेप लगा है। वे अपने कर कमलों में जपमालिका, विद्या और अभय तथा वर नामक मुद्राएं धारण किए हुए हैं। तीन नेत्रों में सुशोभित मुखारविंद की बड़ी शोभा हो रही है। उनके मस्तक पर चंद्रमा के साथ ही रत्नमय मुकुट बांधा है तथा वे कमल के आसन पर विराजमान हैं। ऐसी देवी को मैं भक्तिपूर्वक प्रणाम करता हूँ। ओम ऋषिरुवाच एक निहन्मान्न तत्सैन्यं विलोक्य महासुरः सेनानीश्चिक्षुरः कोपाद्ययो योधुम थाम्बिकाम। दो ऋषि कहते हैं, एक दैत्यों की सेना को इस प्रकार तहस नहस होते देख महादैत्य सेनापति चिक्षुर क्रोध में भरकर अंबिका देवी से युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। दो स देवी शर्वर्षेण ववर्ष समरेसुरः यथा मेरुगिरह गम तोयवर्षेण तोयदह। तीन वो असुर रणभूमि में देवी के ऊपर इस प्रकार बाणों की वर्षा करने लगा जैसे बादल मेरुगिरी के शिखर पर पानी की धार बरसा रहा हो। तीन तस्यच्छित्वा ततो देवी लील्यव श्रोत करान जघान तुर्गा बाणैर्यंतार चैव वाजिनाम। चार तब देवी ने अपने बाणों से उसके बाण समूह को अनायास ही काटकर उसके घोड़ों और सारथी को भी मार डाला। चार चिच्छेद च धनुः सद्यो ध्वजम चातिस्मुच्छ्रितम विव्याध चैव गात्रेषु छिंदनोन्माशु गया। पांच साथ ही उसके धनुष तथा अत्यंत ऊंची ध्वजा को भी तत्काल काट गिराया। धनुष कट जाने पर उसके अंगों को अपने बाणों से बींध डाला। पांच सच्छिंधन्वा विरथो हताश्वोन हत्सारथी अभ्यधावत तान देवी खड्गचर्मधरोसुरः। छह धनुष, रथ, घोड़े और सारथी के नष्ट हो जाने पर वह असुर ढाल और तलवार लेकर देवी की ओर दौड़ा। छह सिन्माहत्यगेन तीक्ष्ण धारेन मूर्धनि आजघान भुजे सव्ये देवीं प्रतिवेगवान। सात उसने तीखी धार वाली तलवार से सिंह के मस्तक पर चोट करके देवी की भी बाईं भुजा में बड़े वेग से प्रहार किया। सात तस्याः गोभुजन प्राप्य पफाल नृपनंदन ततो जग्राह शूल स कोपाद्रुलोचन। आठ राजन, देवी की बाह पर पहुंचते ही वह तलवार टूट।
गई। फिर तो क्रोध से लाल आंखें करके उस राक्षस ने शूल हाथ में लिया। आठ चिक्षेप च तत्स्ततु भद्रकाल्या महासुरः जाज्वल्यमाना तेजो भी रविबिंबमिवोम्ब्रात नौ और उसे उस महादैत्य ने भगवती भद्राकाली के ऊपर चलाया। वो शूल आकाश से गिरते हुए सूर्यमंडल की भांति अपने तेज से प्रज्वलित हो उठा। नौ दृष्ट्वा तदापच्छूल देवी शूलममुञ्चित तच्छूल श्रद्धा तेन नीत स च महासुरः। दस उस शूल को अपनी ओर आते देख देवी ने भी शूल का प्रहार किया, उससे राक्षस के शूल के सैकड़ों टुकड़े हो गए। साथ ही महादैत्य चिक्षूर की भी धज्जियां उड़ गईं, वह प्राणों से हाथ धो बैठा। दस हते तस्मिन् महावीर्ये महिषस्य चमूपतो आजगाम गजारुश्चामरस्त्रिदशदनः ग्यारह सोपि शक्तिन मुमोचात देव्यास्तामम्बिका द्रुतम हुंकाराभिता भूमौ पात्यामास निष्प्रभा। बारह महिषासुर के सेनापति उस महापराक्रमी चिक्षूर के मारे जाने पर देवताओं को पीड़ा देने वाला चामा हाथी पर चढ़कर आया। उसने भी देवी के ऊपर शक्ति का प्रहार किया, किंतु जगदम्बा ने उसे अपने हुंकार से ही आहत एवं निष्प्रभ करके तत्काल पृथ्वी पर गिरा दिया। ग्यारह बारह भग्ना शक्तिन निपतिता वा क्रोध समन्विता चिक्षेप चामरा शूल बाणस्तदपि साछिंत तेरा शक्ति टूटकर गिरी हुई देख चामा को बड़ा क्रोध हुआ। अब उसने शूल चलाया, किंतु देवी ने उसे भी अपने बाणों द्वारा काट डाला। तेरह ततः सिंह समुत्पत्य गजकुंभात्रे स्थितः बाहुयुधेन युयुधे तेनोचस्त्रिदशारिणा। चौदह इतने में ही देवी का सिंह उछलकर हाथी के मस्तक पर चढ़ बैठा और उस दैत्य के के साथ खूब जोर लगाकर बाहुयुद्ध करने लगा। चौदह युध्यमानो तत्स्तौतु तस्मान्नागान्मही गतो युयुधते तिसंरब्धौ प्रहाररतिदारुणयः। पंद्रह वे दोनों लड़ते लड़ते हाथी से पृथ्वी पर आ गए और अत्यंत क्रोध में भरकर एक दूसरे पर बड़े भयंकर प्रहार करते हुए लड़ने लगे। पंद्रह इकतालीस उनके पैर से दबा होने पर भी महिषासुर अपने मुख से दूसरे रूप में बाहर होने लगा। अभी आधे शरीर से ही वह बाहर निकलने पाया थी कि देवी ने अपने प्रभाव से उसे रोक दिया। इकतालीस अर्धनिष्क्रांत एवासौ युध्यमानो महासुरः तया महासिना देव्या शीर्षछित्वा निपातितः। बयालीस आधा निकला होने पर भी वह महादैत्य देवी से युद्ध करने लगा। तब देवी ने बहुत बड़ी तलवार से उसका मस्तक काट गिराया। बयालीस ततो हाहाकृत सर्वं दैत्यसैन्यं ननाश तत् प्रर्ष च पर जगमुह सकल देवतागणाः। तैंतालीस फिर तो हाहाकार करती हुई दैत्यों की सारी सेना भाग गई तथा संपूर्ण देवता अत्यंत प्रसन्न हो गए। तैंतालीस तुष्टुवता सुरा देवी स।
दिव्यैर्महर्षिभिः जगोगंधर्वपत्यो ननृतुश्चाप्सरोगणा। ओम चौवालीस देवताओं ने दिव्य महर्षियों के साथ दुर्गा देवी का स्तवन किया। गंधर्वराज गाने लगे तथा अप्सराएं नृत्य करने लगी। चौवालीस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये महिषासुरवधो नाम तृतीयोऽध्यायः। तीन उवाच तीन श्लोकार इकतालीस एवं चौवालीस एवं आदितः दो सौ सत्रह। इस प्रकार श्रीमार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में महिषासुरवध नामक तीसरा अध्याय पूरा हुआ। तीन।